स्टूदेंट्स तो याज हमारा सेकेंड लेक्चर है इस चेप्टर का ग्रैविटेशन का तो इसमें एक टॉपिक कवर करेंगे कोई भी घुमने वाला जो अबजेक्ट है मतलब ऐसा अबजेक्ट जो की सर्कूलर घुम रहा है तो ऐसे सर्कूलर घुमने वाले अबजेक्ट पर जो फोर्स अपलाए होता है उस फोर्स को हम लोग कहते हैं सेंट्री पिटल फोर्स और ये फोर्स हमेशा उस अबजेक्ट को तुवर्ज दे सेंटर मतलब सेंटर की तरफ अट्रेक्ट करने की कोशिश करेगा तो मैं बोलूँगा अबजेक्ट मतलब ऐसा फोर्स जो लगता है किसी भी अबजेक्ट पर along a circle यह object circle में circular घुमना चाहिए and it is directed toward the center of the circle और यह जो force है यह उस object को center के तरफ खिचने की कोशिश करेगा this is called as centripetal force मैं example बताता हूँ आप एक पत्थर को रसी बांदिए या फिर एक धागा बांदिए और आप उस धागे का एक हिस्सा जो अपने उंगली में बांद के उसको गोल-गोल घुमाईए तो आप देखोंगे कि वो गोल-गोल-गोल घुमेगा लेकिन जैसी आप लोग अपने हाथ को या अपने उंगली को घुमाना बंद कर दोंगे तो वो पत्तर आपके तरप आने की कुशिश करेगा मतब towards center बोल सकते है तो उसे कहेंगे बिटा हम centripetal force so centripetal force मतलब मैंने बोला ऐसा force जिसके कारण कोई भी object जो है उस वो object आता है center की तरप तो किसी भी object को center की तरप खीच कर लाने वाला जो force है उसको कहते है centripetal force लेकिन condition ही होने चाहिए कि object जो है वो circularly rotate होना चाहिए मतब circular form में rotate होना चाहिए फिर ये centripetal means center seeking centripetal का मतलब होता है center की तरप जाने वाला that is object tries to go towards the center of the circle मतब object हमेशा try करेगा circle के center में जाने की कोशिश करेगा towards the center of the circle because of this force इसी centripetal force के कारण तो अगेन बता रहो ऐसा force जिसके कारण circular form में घुमने वाला object जो है वो हमेशा center की तरप attract होगा तो ऐसे force को हम लोग कहते है centripetal force होप सो आपको समझा होगा यदि आपको समझा होगा तो आप इसे like कीजिए share कीजिए अब तक यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कीजिए और comment करके मुझे बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा thank you